Good afternoon people, my name is Vishal. Let's see कल इंडेक्स किस तरफ मोमेंटम कर सकता है, क्या price action एक्सपेक्ट किया जा सकता है और कल मार्केट में सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स क्या होंगे। आज जिस तरीके से हमने एक्सपेक्ट किया था कि थोड़ा सा यहाँ पर गैप अप ओपनिंग दिखाई देगा मार्केट में, क्योंकि ग्लोबल क्यूज काफ़ी स्ट्रॉन्ग थे और एशियन मार्केट में जैसे ही हमें बुलिशनेस सुबह दिखाई दिया उसी हिसाब से यहाँ पर हमें एक गैप अप ओपनिंग होता हुआ दिखा है। आ, उसी के साथ साथ हमने थोड़ा सा यहाँ पर बुलिशनेस भी एक्सपेक्ट किया था, which which actually worked out really well until Reliance AGM started and exactly at two o'clock this huge volatile candle was formed as soon as the Reliance AGM started and Nita Ambani resigned as a chairman, जहाँ पर उनके uh, जो तीन बेटे, uh, दो बेटे और एक बेटी है, उनको यहाँ पर चेयरमैन बनाया गया। उसी हिसाब से मार्केट में रिलायंस में काफ़ी अच्छा खासा एक फॉल आया, जिसमें Bank Nifty में तो कुछ मोमेंटम नहीं आ पाया, बट Nifty थोड़ा सा यहाँ पर नीचे आ गया। तो कल का जो हमारे यहाँ पर प्लान ऑफ एक्शन होना चाहिए, यहाँ पर market completely no trading zone में बहुत ज़्यादा यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स बने हुए हैं, तो यहाँ पर मार्केट का साइडवेज जाने का चांस ज़्यादा है। फिलहाल के लिए अगर हम रेंज देखते हैं तो रेंज हमारा कहीं ना कहीं 19,235 से लेके 19,360 या फिर 380 के आसपास तक का हमारा रेंज रहेगा। इसी रेंज के अंदर हो सकता है मार्केट, और कल के दिन भी अगर टाइम थोड़ा सा स्पेंड करता है तो फिर आने वाले टाइम में हमें एक अच्छा खासा एक मोमेंटम एक दिन के लिए मिल जा सकता है। बट अगर कल ही यहाँ से हमें ब्रेकआउट एक्सपेक्ट करना है तो मार्केट को थोड़ा सा यहाँ पर गैप अप ओपन होना होगा समवेयर एट 19,350 के आसपास। अगर मार्केट ओपन होता है 340 350 के आसपास, तो यहाँ से जैसे ही मार्केट मार्केट 19,380 को यहाँ पर क्रॉस करेगा, हो सकता है हमें थोड़ा सा यहाँ पर बुलिश मोमेंटम कल ही आता हुआ दिखे, which could be possibly थोड़ा सा slow and steady momentum upside के लिए हो सकता है। बट अगर कल गैप डाउन ओपनिंग हमें देखने के लिए मिलता है तो हमारी फर्स्ट यहाँ पर थोड़ा सा डाउन साइड के लिए थोड़ा सा हमारे पास अलग प्लान ऑफ एक्शन होगा। 19,235 के नीचे हम हाफ क्वांटिटी पहले सेल करेंगे and then the remaining half quantity will sell only if एक 15 मिनट्स का कैंडल यहाँ पर 19,185 के नीचे क्लोजिंग देता है स्ट्रॉन्ग। उसी के बाद हम बाकी की क्वांटिटी ऐड करके यहाँ पर सेलिंग का डाउन साइड के लिए प्लान करेंगे। यहाँ पर इमीडिएटली जो भी सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स होंगे वो यहाँ पर अभी आज देख लेते हैं। थोड़ा सा हम हायर टाइम फ्रेम में चलते हैं। अगर हम आवरली के चार्ट में यहाँ पर देखते हैं तो आवरली चार्ट में यहाँ पर सीधे सीधे हमें दिख रहा है कि माइनस जो सपोर्ट आएगा वो सीधे 19,105 के आसपास यहाँ पर होगा। बट हो सकता है बीच में कहीं ना कहीं यहाँ पर 19,150 के आसपास यहाँ पर एक छोटा मोटा सा ही अगेन एक माइनर सपोर्ट सा आ जाए। माइनर सपोर्ट का मतलब होता है कि काफ़ी आसानी से ब्रेक हो सकता है। यहाँ पर अगर थोड़ा भी रिवर्सल देखने मिलता है तो you can start booking your profits as early as possible. यहाँ पे अगर इसे ही हम 15 मिनट्स का चार्ट कर लेते हैं तो थोड़ा सा यहाँ पर एक रेंज बनाने की कोशिश करते हैं जो हो सकता है मार्केट में यहाँ पर आ, कल मार्केट में पैन आउट हो जाएगा, जिसमें थोड़ा सा हमें एक एक अंदाज़ा ऐसा मिल जाएगा कि जहाँ पर हम अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर पाए, क्योंकि मार्केट अगर यहाँ पर 19,300 के पास खुला है तो डेफिनेटली मार्केट अगर 19,200 क्लोज करता है और 200 के नीचे भी क्लोज करता है तो मार्केट सीधे 19,100 के पास आता हुआ नहीं दिख पाएगा। सो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये रेंज यहाँ पर हम डिसाइड करके आपको टेलीग्राम चैनल में आपको सुबह अपडेट किया जाएगा कि एग्जैक्टली कहाँ पर आपका यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो जाना चाहिए। सिमिलरली ऑन the upside अगर हम 19,380 के ऊपर अगर मार्केट जाता हुआ देखते हैं तो एक छोटा सा हमारा अगर इसके आसपास में मार्केट हमें थोड़ा सा यहाँ पर यूटर्न लेता हुआ डाउन साइड की तरफ दिखता है तो यहाँ पर हमारा प्रॉफिट बुकिंग कल हो जाना चाहिए। So this will be the levels for tomorrow. Currently जो जिस तरीके का मार्केट दिख रहा है यहाँ पे हम OI analysis करना ज़्यादा प्रीफर करेंगे क्योंकि <clears throat> Tuesday is already up. So यहाँ पे 19,300 के आसपास में अगर देखते हैं हम तो यहाँ पर अच्छा खासा कॉल और पुट OI दोनों जगह पर यहाँ पर है। 19,500 डेफिनेटली एक रेजिस्टेंस है, बट यहाँ पे मार्केट में 19,400 पे भी यहाँ पर मार्केट में हल्का सा प्रेशर आता हुआ दिख सकता है। Similarly 19,300 should act as a support here. अगर 19,300 ब्रीच हो जाता है तो यहाँ पर वापस से जो कॉल राइटर्स है वो बहुत ज़्यादा हावी होते हुए मार्केट में दिख सकते हैं हमें। Similarly on the down side 19,200 may be the next support level जहाँ पे मार्केट आके रुक सकता है। uh, थोड़ा सा अगर Bank Nifty का हमें देखना होगा तो Bank Nifty में यहाँ पर uh, आज एक बुलिश मोमेंटम दिखाई दिया था। रेजिस्टेंस के यहाँ पर ऊपर मार्केट चला गया, चला तो गया था, बट यहाँ पर कुछ अपसाइड सस्टेन तो किया है पूरा, बट साइडवेज ही मोमेंटम रहा इसका भी। तो यहाँ पर कल अगर Nifty सपोर्ट करता है Bank Nifty को तो हो सकता है कि थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम Bank Nifty में वापस दिखाई दे। समवेयर अबाउ नाइन्टी सॉरी 44,560 के ऊपर हम यहाँ पर थोड़ा सा बुलिश साइड पे हम रहेंगे, जहाँ पे हमारा जो अपसाइड का टारगेट होने वाला है वो इवेंचुअली कहीं ना कहीं 44,700 के पास यहाँ पर जाके पहुँचता है। Bank Nifty में फ़िलहाल भी अभी भी वही हम स्टे स्टैंड पर रहेंगे कि यहाँ पर सेलिंग ज़्यादा प्रेफरेबल है कंपेयर टू ऑप्शन बाइंग, क्योंकि Bank Nifty अगर एक आध दिन का मोमेंटम दे भी रहा है तो उसके बाद में कंटिन्यूस Bank Nifty साइडवेज चला जा रहा है। सो यहाँ पर अगर आपको मोमेंटम चाहिए तो आप you should actually wait for few clarification, मतलब कुछ क्लैरिफिकेशन जब तक हमें मिलता नहीं है कि यहाँ पर क्लियर कट एक trading डे हो सकता है, तब तक ऑप्शन बाइंग यहाँ पर प्लान नहीं हो पाएगी। इसमें जो भी आपको करना है, अगर लॉन्ग साइड का व्यू रहेगा तो पुट शॉर्ट कीजिए, अगर शॉर्ट साइड का व्यू अपना है तो यहाँ पर हम कॉल शॉर्ट करते हुए चलेंगे। इन केस अगर Bank Nifty यहाँ पर थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होता है तो यहाँ पर आ, हो सकता है कि मार्केट में हमें सेलिंग का मौका तभी मिलेगा जब मार्केट 44,320 के नीचे यहाँ पर एक फिफ्टीन मिनट्स का कैंडल क्लोज कर दे। तब तक यहाँ पे मार्केट में कोई भी सेलिंग का प्लान एग्जीक्यूट नहीं कर पाएंगे कि मार्केट फिलहाल काफ़ी एक अच्छे खासे ट्रेंड में यहाँ पर दिख रहा है। So this will be the trend line. In case अगर मार्केट नीचे आता है तो हो सकता है इस ट्रेंड लाइन के आसपास कहीं ना कहीं सपोर्ट लेने का कोशिश करें। Uh, this will be all for today's uh, session. Uh, see you all guys tomorrow with the uh, new session for the uh, Wednesday session, and uh, until then I, I hope that you guys will have a great session tomorrow.